नमस्कार मैं हूं मेनका और खाना घरगर का पे आपका स्वागत है भुनना अपने आपने एक आठ है कुछ लोग भुनने के नाम पे मसाले को जला देते हैं ये बहुत ही पेशन टेकनीक है जैसे आप मसाले को जलाएं भी नहीं और उसे अच्छे से रोस्ट भी करें उसका असेंस भी लूज ना हो हमारी आज की रेसिपी है भुना चिकन तो आपका ये आठ आप उसमें टेस्ट कर सकते हैं आईए हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं पहले से धुला हुआ चिकन है हमारे पास एक काटा लेके फोर्क लेके आप चिकन की पीसिस को थोड़ा पंच कर दीजे इस तरह से ताकि जब हम इसे मैरिनेट करें तो मसाला अंदर तक जाए अब इसमें हम दही डाल देते हैं थोड़ा सा नमक थोड़ा सा हल्दी पाउडर जसको बड़ा गोल्डन कलर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर अच्छे से ने हातों से कोट कर लीजिये Don't shy away from doing this. Feel the texture of your chicken. जितने passion से आप खाना पकाएंगे उतना ही प्यार और स्वाद खाने में जाएगा. चलिए अपना भूना मसाला तयार करते हैं. थोड़ा सा तेल इसमें हम डालेंगे जीरा, आधा चमच, इसमें मिलाएंगे हम बारी कटा हुआ प्यास. आप इसमें दो प्यास ले सकते हैं बिकर प्यास का फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत इंपॉर्टन्ट है. अधरकलसन का पेस्ट, एक चमच, अच्छी तना फ्राइ कर दीजिए इसको. इसमें हम टमाटर डालेंगे. तमाटर थोड़ा कम भी डालें तो अच्छा ही रहेगा क्योंकि दही में अपना खटापन है. तो हम बहुत जादा खटा नहीं करना चाहते इसे. तमाटर को अच्छे से हिला लीजिए. थोड़ा नमक हमने चिकन में डाला है और थोड़ा सा मसाले में डाल देंगे. आधा चमच, मिर्ची पाउडर, एक चमच. थोड़ा और गरम मसाला आधा चमच. अच्छे से मिक्स कर लें. मसाला भुनते वक्त आप पानी का सहारा जरूर लें. एक हल्का सा चीटा पानी का और आपका मसाला जलेगा भी नहीं और अच्छे से भुन भी जाएगा. मसाला अच्छे से भुन गया है अब इस पैक चिकन दालते हैं जो हमने मैरिनेशन कि लिए साइब में रखा था और उसे भी अच्छी तरह भुन लेते हैं. इसे में मसाले में डाल दूँगी इस मसाले के साथ चिकन को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और धीमी आज पर इसे थोड़ा और भुनिए चिकन बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है इसे हम कवर करके पकने देंगे मैं इस में पानी नहीं डालूँगी क्योंकि चिकन अपना पानी छोडता है दही का भी पानी छूटेगा and that's enough to cook my chicken ready to serve फिर से थोड़ा सा धनिया पत्ता इसे गानिश करने के लिए बहुत प्यार से और पेशन्टली बनाया हुआ चिकन भुना जलाई लामा कहते हैं always approach cooking with patience and with love अगर हमारी भुना चिकन की रेसिपी ने आपको एक patient cook बना दिया है तो आप हमें subscribe कीजिए fame food पर हम हाजर होंगे फिर धेर सारी नई रेसिपीज के साथ खाना घर घर का पे